नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 27 जुलाई 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करने वाले हैं। फ्रंट पेज पे एक न्यूज़ तो ये है कि United Nation peace keeping forces की तरफ से हमारा भी पार्टिसिपेशन रहता है, तो उसमें दो बीएसएफ के जवानों की डेथ हो गई। कहाँ पर? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में। ठीक है, ये एक सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है। ठीक है, अभी हम इसका मैप भी देखेंगे। बेसिकली कोंगो में जो है वो एंटी यूएन प्रोटेस्ट चल रहे हैं, तो उसके चलते जो United Nation peace keeping forces वहाँ पर डिप्लॉयड हैं उनमें हमारी बीएसएफ के मेंबर्स भी वहाँ पर लगे हुए हैं। तो उस केस में वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट के चलते ये इंसिडेंट हो गया। ठीक है, और मेजरली अगर देखें तो जो ईस्टर्न सिटीज़ हैं, ठीक है ना, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो कि युगांडा के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करती है, उस तरफ की बॉर्डर में ये इंसिडेंट हुआ है। तो एक बार हम अफ्रीका का मैप देखते हैं। हम बात कर रहे हैं इस कंट्री की, ठीक है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, और ये इधर ये रहा युगांडा जिसके साथ ये बॉर्डर शेयर करता है। तो ऐसे में एक बार हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि Cong-, democratic Republic of Congo किस किस के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है, वो कंट्रीज़ के नाम हम एक बार देखते हैं। अगर हम एंटी क्लॉकवाइज स्टार्ट करें तो देखो यहाँ पे है साउथ सूडान, इधर सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, इधर रिपब्लिक ऑफ कोंगो जिसको कोंगो भी बोला जाता है नॉर्मली। ठीक है, इसके अलावा अंगोला का एक छोटा सा पार्ट इधर आ जाता है। इसके अलावा अगर देखें तो इसकी बॉर्डर शेयर हो रही है अंगोला से। ठीक है, वैसे अंगोला मेन तो ये है ही, बाकी एक छोटा सा एनक्लेव इधर भी है अंगोला का। ठीक है, इसके अलावा जाम्बिया, तंजानिया, बुरुंडी, रवांडा और ऊपर आप देख सकते हो युगांडा, ये कंट्रीज़ है जिनके साथ में बॉर्डर शेयर करता है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। और एक छोटा सा कोस्टल लाइन भी है, तो बिल्कुल लैंडलॉक हम नहीं बोल सकते हैं इस कंट्री को, ठीक है ना, क्योंकि हल्की सी यहाँ पर आप देख सकते हो कोस्टल लाइन भी है छोटी सी। ठीक है, तो ये मेन चीज़ थी जो हमें देखनी थी। कैपिटल आप देख सकते हो यहाँ पर है, ठीक है, किंशासा। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि देखो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर्स पहले से डिक्लेयर कर दिए कि भाई गुजरात में जो एशियाटिक लायंस हैं उनको आप दूसरे किसी और लोकेशन पे भी रीसेटल करो, रीलोकेट करो। कल को ना कोई नेचुरल कैलेमिटी आए, कोई डिजीज़ आउटब्रेक हो, तो उसकी वजह से हो सकता है कि एकदम से पूरे एशियाटिक लायंस की पॉपुलेशन कॉलेप्स कर जाए, सारे सब एशियाटिक लायंस की डेथ हो जाए। तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही बोल दिया कि उनको रीलोकेट करके रखो, एक तरीके से इंश्योरेंस हो जाएगा उनका कि कल को ना एक मध्य प्रदेश में रिलोकेटेड कुछ एशियाटिक लायंस हैं और बाकी हैं जो गुजरात में हैं ही, जो Gir national park, Gir wildlife sanctuary वहाँ पर। तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पर अगर गिर में कोई बड़ी डिजास्टर आती है, कोई महामारी अगर शुरू होती है एनिमल्स में, मेनली अगर लायंस की बात करें, तो उनमें एक साथ पॉपुलेशन कोलैप्स होने का डर नहीं रहेगा। पता पड़े कि पूरा एशियाटिक लाइन है वो एक एक्सटिंक्ट हो गया, क्योंकि इंडिया के अलावा एशियाटिक लायंस की बात करें तो वो कहीं पे मिलते हैं नहीं। तो एक तो आपको क्या काम करना है, एशियाटिक लायंस के बारे में डिटेल में पढ़ लेना है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में क्या कैटेगरी में डाला हुआ है इनको, और IUCN की जो रेड लिस्ट है उसमें क्या कैटेगरी में डाला हुआ, पूरी डिटेल आप देखोगे इसकी, ठीक है। और थोड़ा बहुत हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ का नाम आ रहा है वो विद स्टेट्स हम देखते हैं अभी। अगर एशियाटिक लायंस की बात करें तो Gir national park, Gir wildlife sanctuary तो है ही, और उसके नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में लोकेटेड है बरडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इसका मतलब ये क्वेश्चन बन गया सीधा, Barda wildlife sanctuary recently news में था, ये कहाँ पर है? तो ये गुजरात में लोकेटेड है। इसके अलावा एशियाटिक चीता तो आपको पता है एक्सटिंक्ट हो चुका है। अब हम क्या कर रहे हैं कि अफ्रीका से जो तंजानिया से चीताज ला करके और मध्य प्रदेश में रिलोकेट करने की बात कर रहे हैं कि जिससे कि हमारे यहाँ पर भी चीताज हैं वो रह सकें। तो इसके लिए मध्य प्रदेश का कूनो पार्क है वो आइडेंटिफाई किया हुआ है, पर वो प्लान भी कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में है, इतना एक्टिवली काम किया नहीं जा रहा है। लायंस की बात करें तो लायंस को रिलोकेट करने के लिए गिर नेशनल पार्क से उठा करके और कहाँ सेटल करना है, मध्य प्रदेश में या फिर राजस्थान में, इस तरीके से आप सेटल करने की कोशिश कर रहे हो। पर वही चीज़ है कि अभी तक इस पर काम नहीं किया गया, जबकि इसके बारे में जो हमारा wild life institute of India है ना, WII, उसने 1993 में ये चीज़ बोल दी थी कि कल को ना कोई नेचुरल कैलेमिटी आए या फिर कोई एपिडेमिक्स आए, कोई भी बीमारी निकले, तो उसमें बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है, हो सकता है कि पूरी जो लायंस की पॉपुलेशन है वो एकदम ख़त्म हो जाए। तो इसके लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है कि दूसरी जगह कहीं ले जा करके सेटल कर दिया जाए, ठीक है ना। इसके आगे एशियाटिक लायंस के लिए भी कूनो पालपुर सेंचुरी है वो आइडेंटिफाई की हुई है अभी, उसमें भी ध्यान दिया जा रहा है कि कूनो पालपुर सेंचुरी में ले जा करके सेटल किया जा सके। तो अब आपको एक थोड़ा सा काम क्या करना है, एक तो एशियाटिक लायंस को रिलोकेट करने के लिए क्या प्रो, प्रोग्राम बना हुआ है, क्योंकि गुजरात की गवर्नमेंट इस चीज़ को लेकर के बिल्कुल भी एग्री नहीं कर रही है। गुजरात गवर्नमेंट का ये कहना है कि हमारा स्टेट का प्राइड है एशियाटिक लायंस, लोग यहाँ पर देखने के लिए आते हैं एशियाटिक लायंस को, हमारा टूरिज्म रुक जाएगा वो वैसे, पर वही चीज़ है सिक्योरिटी को देख करके भी तो हम रिस्क नहीं ले सकते ना। तो एशियाटिक लायंस और एक एशियाटिक चीता और अफ्रीकन चीताज का रिलोकेशन जो किया जा रहा है इंडिया में, उनके बारे में आपको डिटेल ले लेनी है, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, आपका एक अच्छा खासा तैयार हो जाएगा मैटर आज के इस पर्टिकुलर कंटेक्स्ट से। इसके अलावा वर्ल्ड पेज पे हम आ गए हैं। देखो वर्ल्ड पेज पे बात ऐसी है कि एक तो पाकिस्तान, एक श्रीलंका, ये दो कंट्रीज़ का तो हाल हमें पता अभी क्या चल रहा है। श्रीलंका का तो अभी बहुत ही बुरा हाल चल रहा है। उसी लाइन में एक और साउथ एशियन कंट्री लग चुका है, दैट इज़ बांग्लादेश। कैसे? अभी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास में बांग्लादेश की तरफ से रिक्वेस्ट गई है कि आप हमें साढ़े चार बिलियन डॉलर का लोन दे दो।
क्योंकि बांग्लादेश पे कर्जा बहुत हो गया है, डेफिसिट बढ़ता चला जा रहा है। इसके पीछे कारण क्या है? देखो, जब से रशिया यूक्रेन वॉर हुआ है तब से एनर्जी सिक्योरिटी सभी कंट्रीज़ की कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हुई है। इसकी वजह से जो इंपोर्ट किया जाता है, जैसे फूड है और एनर्जी है, इनके भाव बहुत ज़्यादा राइज हो गए। तो बांग्लादेश जितना इंपोर्ट करता है, और बांग्लादेश बेसिकली देखा जाए ना तो एक्सपोर्ट में मेजर फोकस किया जाता है गारमेंट्स पे, ठीक है, लेदर इंडस्ट्री और गारमेंट इंडस्ट्री, ये दो अच्छी खासी काम कर रही है बांग्लादेश में। पर वही चीज़ है कि जो एनर्जी और फूड रिक्वायरमेंट होती है वो इंपोर्ट करने के चक्कर में बांग्लादेश के ऊपर क्राइसिस आ रहे हैं, प्रेशर आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पर बांग्लादेश की इकोनॉमी को सपोर्ट की ज़रूरत पड़ रही है। बांग्लादेश की इकोनॉमी की साइज़ देखो तो लगभग 416 बिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी की साइज़ है और वर्ल्ड की fastest growing, one of the fastest growing economies में से एक है ये। पर जब से रशिया यूक्रेन वॉर हुआ है तो इसका साइड इफेक्ट बांग्लादेश में भी देखने को मिल रहा है। उसके चलते साढ़े चार बिलियन डॉलर के लोन की डिमांड की है बांग्लादेश ने। तो ऐसे में साउथ एशियन नेबर्स पाकिस्तान और श्रीलंका के साथ में बांग्लादेश भी लाइन में है आईएमएफ की में कि भाई हमें पैसा दे दो जिससे कि हम इस क्राइसिस से बाहर निकल सकें। नेक्स्ट देखो, एक्सप्लेन पेज पे एक टर्म है जोहर, ठीक है। ये बेसिकली जो न्यू प्रेसिडेंट अभी बने हैं हमारे द्रौपदी मुर्मू जी, उनके द्वारा जब अपना स्पीच दिया गया था, स्टार्टिंग स्पीच जो था, उसमें उन्होंने शुरुआत की थी जोहर नमस्कार। तो बेसिकली इसमें जो पॉइंट है ना जोहर, ये ग्रीटिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब कौन-कौन सी ट्राइब्स इस वर्ड को यूज़ करती हैं, उनके नाम इन्होंने अपनी तरफ से हाईलाइट भी किए थे। एक तो संथाल, मुंडा, हो, ये ट्राइब्स हैं, ठीक है, ये झारखंड छत्तीसगढ़ वाले एरिया में मिलती हैं, और ओरियन। इन कम्युनिटीज़ के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। क्या करना है कि एक तो जो ट्राइबल रिबेल्स थे, ठीक है, ट्राइबल रिबेलियन मूवमेंट हुए थे ब्रिटिश रूल के खिलाफ में, उनमें एक तो इनके बारे में ज़रूर पढ़ लेना है हमें, और एक बार इन कम्युनिटीज़ के बारे में हमें थोड़ा-थोड़ा आइडिया लेना ज़रूरी है कि हाँ जी ये ट्राइब्स हैं, इनकी लैंग्वेज कौन सी है, लैंग्वेज की फैमिली कौन सी है, कौन-कौन से स्टेट्स में ये फैले हुए हैं, वो डिटेल आपको लेनी है, क्योंकि यहाँ पर वो डिटेल्स दी हुई नहीं है, ठीक है। तो ये डिटेल आपको ज़रूर पढ़ लेनी है एक बार, संथाल्स के बारे में, मुंडास के बारे में, हो कम्युनिटी के बारे में और ओरियन कम्युनिटी के बारे में, ठीक है ना, क्योंकि ये ही ग्रीटिंग के लिए जोहर वर्ड का यूज़ करते हैं, और ओरियन कम्युनिटी तो जय धर्म और जोहर दोनों you, use करते हैं, जय धर्म भी यूज़ करते हैं ये अपनी, जैसे नमस्कार वर्ड हम यूज़ करते हैं उस तरीके से। और जोहर के भी अलग-अलग फॉर्म्स होते हैं, जिसमें फोर टाइप्स ऑफ जो, जोहर बोला जाता है, जैसे दोबो जोहर बोला जाता है, दोबो जोहर वो उनकी लोकल लैंग्वेज में एक तरीके से क्या बोला जाता है, ग्रीटिंग देनी होती है। यहाँ पर बताया हुआ है इसका मतलब कि Johar means salutation and welcome, ठीक है, नमस्कार करना और जो भी इंडिविजुअल्स हैं जिनको भी आप एड्रेस कर रहे हो उनका welcome करना, ये चीज़ इसमें आ जाती है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसके बारे में आप ज़रूर पढ़ोगे। ओके, आगे चलते हैं। फिर एक ये बड़ा आर्टिकल है जिसमें ये बताया जा रहा है कि पेट्रोल पे फिर से कंपनीज स्विच कर रही हैं। जैसे देखो, पेट्रोल पे चलने वाली गाड़ियाँ पहले बहुत आती थी, फिर डीजल पे आ गई, अब वापस से पेट्रोल की तरफ मूव कर रही हैं। तो इसके पीछे बताया जा रहा है कि कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज यूज़ की जा रही हैं अलग-अलग कंपनीज़ के द्वारा, ठीक है। मेन जो पॉइंट है वो है माइलेज का, एफिशिएंसी का, फ्यूल एफिशिएंसी का, जिसमें अभी लेटेस्ट जो आउट ये डिसरप्शन जो है वो किसने क्रिएट किया है कि मारुति की जो ग्रैंड विटारा अभी लॉन्च हुई है नई एसयूवी वेरिएंट में, तो वो बोल रहा है, उसके लिए बोला जा रहा है कि वो 1200 किलोमीटर तक का ट्रैवल कंप्लीट कर लेगी सिंगल टैंक में। तो उसमें एफिशिएंसी इतनी आ रही है कि माइलेज 20 टू 22 किलोमीटर्स पर लीटर के हिसाब से आ रही है एवरेज, ठीक है। तो बोला वो डीजल से कम्पीट करने के लिए तैयार हो रहा है। तो डीजल में एफिशिएंसी की वजह, पेट्रोल में एफिशिएंसी की वजह, वो चीज़ें तो हम अभी समझेंगे। बाकी टेक्नोलॉजी की बात करें, जो अभी नई टेक्नोलॉजी आ रही है, इसमें हम बात करें पेट्रोल बेस्ड जो व्हीकल्स हैं उनमें, तो एक तो है two fuel two fuel injector per cylinder, एक है गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन, एक है टर्बो पेट्रोल इंजन, ये यूज़ की जा रही है अलग अलग कार्स कार कंपनीज के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा mild hybrid technology, strong hybrid technology, ये डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज यूज़ हो रही है, जिसकी वजह से पेट्रोल पर अच्छा माइलेज दे रही है गाड़ियाँ, ठीक है। देखो डीजल गाड़ी की अगर, डीजल इंजन की अगर बात करें ना, तो उसमें क्या होता है, कंप्रेस्ड एयर है ना, वो देखो तो यूज़ होती है। एयर को बिल्कुल हाई प्रेशर पे कंप्रेस कर लिया जाता है, फिर उस एयर के साथ में फ्यूल को इग्नाइट किया जाता है। अब फ्यूल को इग्नाइट करने के लिए स्पार्क प्लग यूज़ नहीं होता है, ठीक है। स्पार्क प्लग जो है वो पेट्रोल में यूज़ होता है, डीजल में स्पार्क प्लग की ज़रूरत नहीं होती है इग्निशन प्रोसेस में। तो इसकी वजह से क्या होता है कि फ्यूल को हाई प्रेशर के साथ में जब इंजेक्ट किया जाता है इंजेक्टर्स के द्वारा, ठीक है, एक तरीके के फवारा सिस्टम होता है, जैसे शावर टाइप नहीं होता, हाई प्रेशर पे जैसे आप देखोगे कभी इंजेक्टर के बारे में, तो इस तरीके के एक टूल होता है जो कि इधर से तो इनपुट लेगा किसका, फ्यूल सप्लाई का, और इधर से हाई स्पीड पे बहुत छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स जो हैं वो फ्यूल की इजेक्ट करेगा, किसमें, इंजेक्शन करेगा, किसमें, इंजन में। फिर वहाँ पर जब बर्निंग होगी तो उसकी वजह से जितना फ्यूल वहाँ पे डाला जा रहा है वो मैक्सिमम यूटिलाइज होता है। तो 15 से 20% कम लागत आती है डीजल इंजन को अगर आप यूज़ करते हो पेट्रोल इंजन के कंपैरिजन में। इसलिए क्या होता है, डीजल पे ऑपरेट करने की कॉस्टिंग रिड्यूस हो जाती है। वो बात ठीक है कि डीजल को सर्विस करना, डीजल कार को मेंटेन करना वो थोड़ी महंगी पड़ती है, पर यहाँ पर कंप्रेस्ड एयर सिस्टम और इग्निशन में स्पार्क प्लग की ज़रूरत नहीं होने की वजह से डीजल अच्छा परफॉर्म करता है, ठीक है। इसलिए माइलेज भी अच्छा आता है, पावर भी ज़्यादा बनता है उसका। जबकि दूसरी तरफ जो पहले पेट्रोल पे बेस्ड जो व्हीकल्स थे उनमें क्या प्रॉब्लम आ रही थी, उनमें स्पार्क प्लग यूज़ होता था और प्रेशर से इंजेक्शन नहीं होता था, किसका, फ्यूल का। अब जो डीजल में टेक्नोलॉजी है मोर और लेस उसी को यहाँ पर पेट्रोल वाले वेरिएंट में भी इंट्रोड्यूस कर दिया। तो उसमें क्या होता है, कंप्रेस्ड एयर के साथ में फ्यूल को मिक्स किया और फिर उसके साथ में इंजेक्ट कर रहे हैं। इससे क्या होता है कि मैक्सिमम फ्यूल बर्न हो पा रहा है, इससे लॉसेस बहुत कम होते हैं। तो ये एक बेनिफिट का कारण है, इस वजह से पेट्रोल वेरिएंट में ज़्यादा माइलेज अभी देखने को मिल रहा है। कौन कौन सी टेक्नोलॉजी है वो हमने देख ली है, ज़्यादा इतना कुछ खास नहीं था, फिर भी थोड़ा सा आइडिया लेना था, हमने ले लिया। नेक्स्ट है behind the protest of HIV patients. देखो ये पॉइंट क्या है, यहाँ पर हम सीधा वही बात करेंगे। अभी क्या नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन नेको के जो हेड ऑफिस की बात करें तो वहाँ पर लगातार प्रोटेस्ट चल रहा है। वजह क्या है कि जो HIV एड्स पीड़ित जो लोग हैं उनको जो दवाई चाहिए होती है, जो मेडिसिन चाहिए होती है, जिसका नाम है यहाँ पर देखो, यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है डोल डोलूटेग्राविर, ठीक है, डोलूटेग्राविर जो फिफ्टी एम जी का एक ड्रग मतलब एक टैबलेट आती है, वो जो है वो अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, डोलू डोलूटेग्राविर, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होती है, प्रॉब्लम आ रही है पेशेंट्स को, तो वो लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं पिछले पाँच महीनों से, शॉर्टेज की वजह से कोई सोल्यूशन नहीं निकल पा रहा है कि हाँ सप्लाई हो सके, ठीक है। मेडिसिन अनअवेलेबल होने के कारण क्या है, क्या इसका असर है, देखो बेसिकली HIV पेशेंट्स जो होते हैं ना, उनको ट्रीट करने के लिए ART ट्रीटमेंट दिया जाता है। इसका मतलब होता है Anti Retroviral Therapy, ठीक है। जो ये HIV वायरस जो होता है ना, HIV का वायरस है ना, तो ये बेसिकली बॉडी में इसको बिल्कुल ख़त्म करना पॉसिबल नहीं होता है। आज तक इसके लिए कोई ड्रग नहीं बनी है, पर पॉसिबिलिटी इतनी रहती है कि इसके लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है बॉडी में, जिससे कि लाइफ की लॉन्गेविटी, क्वालिटी ऑफ लाइफ ये इम्प्रूव हो जाती है, ठीक है। एक तो वायरस को बिल्कुल एलिमिनेट करना पॉसिबल हो सके, एक होता है कि वायरस के लेवल को रिड्यूस किया जा सके। तो ये जो ART दी जाती है ना HIV पेशेंट्स को, वो बेसिकली इसीलिए दी जाती है कि वायरस के लेवल को कंट्रोल किया जा सके। ट्रीटमेंट नहीं है ये कि हाँ जी बिल्कुल क्लियर हो गया। तो जो छः साल से लेकर के ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं, जितने भी छः साल के बच्चों से लेकर के ज़्यादा उम्र के जो लोग, और कम से कम जिनका वज़न बीस किलोग्राम है, ठीक है ना, जिनका बॉडी वेट बीस किलोग्राम है, तो उन लोगों को ये ड्रग दी जाती है। कौन सी? डोलूटेग्राविर, ठीक है। जबकि अगर कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, इन्फेंट है, छः साल से कम उम्र का बच्चा है, उम्र उम्र तो छः साल से कम हो गई और बीस साल से सॉरी बीस किलोग्राम से कम वज़न है, तो उसको सिरप दी जाती है। वो किस ड्रग से बनी होती है? नेविरापाइन, ठीक है। तो ये दोनों ड्रग्स के नाम आप याद रखोगे। ये तो छोटे बच्चों के लिए है, नेवी नेविरा नेविरापाइन और इधर से डोलूटेग्राविर, ये दी जाती है बड़े लोग, बड़े को छः साल से ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं उनको, जो HIV पॉजिटिव्स हैं, ठीक है। तो इनकी शॉर्टेज की वजह से प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि सीधी सी बात है कि जब वो लगातार अपनी कंज्यूम कर रहे थे, दवाई ले रहे थे तो ठीक थे, ठीक है। वायरस का जो लोड है बॉडी में वो अनडिटेक्टेबल लेवल तक लाने में पॉसिबिलिटीज़ हो रही थी, मतलब ये कि इन्फेक्शन डिटेक्ट ना हो इतना हद तक रिड्यूस कर देना उसको। इससे क्या है कि जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, दूसरी जो बीमारियां लगने का डर रहता है, क्योंकि HIV का जो वायरस है वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या करता है, दूसरी बीमारियां लगने लग जाती है, ठीक है। H I V AIDS, H I V virus जो होता है ना, तो उसमें खुद वो इतना डेडलीस्ट साबित नहीं होता जितना कि दूसरी बीमारियां उसको इम्पैक्ट करती है, जो भी इंडिविजुअल बीमार होता है उसको, ठीक है। तो और ART therapy क्या थोड़ी सस्ती भी पड़ती है, इफेक्टिव भी है, तो उसके लिए ये ड्रग्स की अवेलेबिलिटी इंश्योर होना ज़रूरी है, क्योंकि जिन लोगों ने ये ड्रग्स का कंजम्पशन किया है वो जानते हैं कि कितनी अच्छी क्वालिटी हुई है उनकी लाइफ की, कितना इंप्रूवमेंट हुआ है। अब अगर उनको ड्रग्स नहीं मिलेंगे टाइम पे, दवाई नहीं मिलेगी, तो कितनी प्रॉब्लम में आ जाएंगे। इसीलिए ये प्रॉब्लम, इसीलिए ये प्रोटेस्ट जो है वो चल रहा है कहाँ पर, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट में, ठीक है। पिछले पाँच दिन से प्रोटेस्ट कंटिन्यू है। नेक्स्ट आर्टिकल एक्सप्लेन पेज से कि रणवीर सिंह की एक फ़ोटो वायरल हो रही है अभी, ठीक है, जिसमें उन्होंने न्यूड फोटो खिंचवाई है बिना कपड़ों के, ठीक है। तो उसको लेकर के मुंबई पुलिस ने उनके अगेंस्ट में एफआईआर रजिस्टर की और फिर उसके बेसिस पे अलग अलग आईपीसी के different sections, even information technology act 2000 के बेस पे रणवीर सिंह के खिलाफ केस दायर हुआ है। आईपीसी के सेक्शंस की बात करो तो दो सौ बयानवे, दो सौ तिरानवे, पाँच सौ नौ और इन इंडियन पीनल, ये तो हो गया इंडियन पीनल कोड का, और जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है 2000 का, उसका सेक्शन है 67 ए। इनके बेसिस पे एफआईआर लॉन्च की गई है। मुद्दा क्या है? मुद्दा इतना सा है कि ये पब्लिक फिगर्स हैं, राइट। अब अगर ये इंडिविजुअल अगर अपनी एक बिना कपड़ों के अगर फ़ोटो डालते हैं पैसा कमाने के चक्कर में, ठीक है, बेसिकली एक मैगजीन के लिए इन्होंने फ़ोटो प्रिंट करवाई है, राइट, तो उससे इनको लाखों करोड़ों रुपए मिलेंगे, डॉलर्स में पेमेंट होगा, पैसा अच्छा खासा कमाएंगे। तो जो यंगस्टर्स इनको फॉलो करने वाले हैं, जो ये पब्लिक फिगर्स बन जाते हैं, सो कॉल्ड पब्लिक फिगर्स, इनको जो फॉलो करेंगे तो वो भी इसी तरीके से पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर लेंगे। इसका मतलब ये हो गया कि आप जो एक सोबर मैनर में आपकी जो अपीयरेंस होनी चाहिए उसको आप बिगाड़ रहे हो और उसको एक तरीके से मॉनेटरी टर्म से इक्वलेंट बना करके और एक फेम भी गेन कर रहे हो, पैसा भी गेन कर रहे हो, तो ये कि एक गलत मैसेज चला जाता है। तो उसको लेकर के एक एनजीओ को चलाने वाले इंडिविजुअल ने केस रजिस्टर करवाया है कि बोले ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा गलत है, हम अगर public order point of view से अगर देखें तो, ठीक है। अब इसमें जो केसेस लगे हैं इनमें हमारे लिए जो जानने वाली बात है वो एक तो ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन 67 ए क्या कहता है। इसमें ये कहा जाता है कोई भी मटेरियल जिसमें सेक्सुअली एक्सप्लिसिट एक्ट अगर दिखता है बिल्कुल ओपनली, और उसको अगर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में शेयर किया जाता है तो उसके लिए 5 साल या 10 लाख रुपए, अगर पहली बार कोई गलती करता है तो उसके लिए ये सज़ा है, और अगर दूसरी बार कोई गलती करता है तो 7 साल और 10 लाख रुपए की सज़ा है। इसके अलावा बाकी जो आईपीसी के सेक्शंस हैं उनमें तो देखो हज़ार हज़ार पाँच पाँच हज़ार रुपए का पनिशमेंट दिया हुआ है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि नाइनटीन सिक्स, इसमें देख सकते हो सेक्शन 292, इसमें ऑब्सिनिटी, ऑब्सिनिटी का मतलब क्या हो गया कि किस तरीके से, किस तरीके के सीन्स को आप शूट करवा रहे हो, तो उसमें आपका अपीयरेंस बहुत ही गलत है और वो पब्लिक गुड नहीं, पब्लिक को हार्म पहुंचा रहा है, तो उस केस में आपको पनिशमेंट होगी। 293 सेक्शन है, एग्जैक्टली ऐसा ही कोई ऑब्सीन से रिलेटेड ही है, मैक्सिमम पनिशमेंट और इनकी बातें की हुई है। अब देखो मुद्दा ये आता है कि कोर्ट किस बेसिस पर डिसाइड करेगा कि कोई भी कंटेंट ऑब्सीन्स है या नहीं। तो देखो इसके लिए एक टेस्ट कंडक्ट होता है, इसका नाम है हिक-, हिकलिन टेस्ट, ठीक है, ये नाम जरूर याद रखोगे, हिकलिन टेस्ट। इसमें जो ऑब्सीन्स होते हैं, इस तरीके की न्यूड फोटोज डालने वाली या फिर किस तरीके का मैसेज डिलीवर आप करना चाहते हो समाज में, वो चीज़ें चेक करने के लिए ये हिकलिन टेस्ट होता है। 2014 तक इसी टेस्ट पर रिलाई किया गया था। सबसे पहले ये टेस्ट यूज कब हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था, रेगिना या रेजिना बोलोगे आप, व्हाट्सएवर, रेजिना वर्सेस हिकलिन केस था ये। तो हिकलिन टेस्ट में क्या था, जजेस ने ये देखा कि कोई भी मैटर, कोई भी कंटेंट जो आप शेयर कर रहे हो पब्लिक डोमेन में जो कि ऑब्सिनिटी को शो करता है, that means आप न्यूड हो या फिर इस तरीके से सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट को शो कर रहे हो, तो वो क्या समाज में लोग, जो लोग उन लोगों को फॉलो करने वाले हैं उनके ऊपर गलत इंपैक्ट डाल रहा है या नहीं, लोगों के माइंड को करप्ट कर रहा है या डिप्रेव कर रहा है, अगर हाँ तो फिर उसको आप पनिश करोगे, ठीक है। तो इसका केस है, एक तो इंडिया की बात करें तो 1964 का Ranjit D Udeshi versus state of Maharashtra का केस है, जिसमें हिकलिन टेस्ट किया और एक टॉपिक या फिर एक पर्टिकुलर टर्म ऐड कर दी थी। क्या कहा? Public good. अगर कोई इंडिविजुअल ऑब्सीन्स अपने शो करता है या ऑब्सीन्स शेयर करता है, ठीक है, पब्लिक जो भी मतलब सर्किल सर्कल में या फिर कहीं पर भी, ठीक है, चाहे मैगजीन हो, न्यूज़पेपर हो या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म हो, तो वहाँ पर अगर वो पब्लिक गुड के लिए कर रहे हैं तब तो बोला कोई प्रॉब्लम होएगी नहीं, और अगर पब्लिक को डेंट करने के लिए कर रहे हैं, सोसाइटी में गलत मैसेज देने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो फिर उनको पनिशमेंट डेफिनेटली होगी। देखो यहाँ पर एक केस है Avik Sarkar and others versus state of West of Bengal and and others. इसमें देखो सुप्रीम कोर्ट ने हिकलिन टेस्ट की कही कि करेक्ट टेस्ट नहीं है क्योंकि इसमें ऑप्शन ऑब्सिनिटी को डिटरमाइन करना ठीक है कि गलत है वो हम प्रॉपरली नहीं डिसाइड कर सकते। पर आप देखो यहाँ पर हिकलिन टेस्ट के बेसिस पे एक क्वेश्चन, एक केस है, ठीक है, जिसमें एक tennis legend Boris Becker, Boris Becker और उन्होंने अपनी black fiancee, that means black जिनकी कलर स्किन skin of colour, colour of the their skin वो कैसा था, ब्लैक, ठीक है। तो उसमें आप देखो लेडी का नाम है बारबा, बारबाबा फेल्टोस। तो इनके, इन दोनों ने मिलकर के फ़ोटो डाल दी और एकदम न्यूड फोटो, ठीक है, बंदे की खुद की न्यूड फोटो, और स्किन कलर को जो है वो दिखाया, दिखाया था इसमें, है ना। जर्मन मैगजीन स्टर्न में ये शो किया गया था कि इसमें मैसेज ये था कि स्किन कलर मैटर नहीं करता, लव अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो बोला हमने इस तरीके से ये मैसेज दिया। तो इस मैसेज में जो एक मैसेज आया उसको कोट करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि बोला हिकलिन टेस्ट जो है वो एकदम प्रॉपर काम नहीं करता है। पर दूसरी तरफ अगर देखें तो नवंबर 2020 की बात है, जब एक्टर मॉडल मिलिंद सोमन उनको बुक किया गया, मतलब उनको अरेस्ट किया जाता है, पकड़ा जाता है, किस बात पे कि उन्होंने एक गोवा बीच पर एक फ़ोटो खिंचवाई भागते हुए, ठीक है, और उसमें उन्होंने कुछ कपड़े नहीं पहन रखे हैं, ठीक है। तो वो जो चीज़ थी वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा गलत मैसेज आ जाता है कि नहीं। 1995 में सोमन, मिलिंद सोमन और उनकी उस टाइम की गर्लफ्रेंड जो भी थी, ठीक है, उनके साथ में न्यूड पोज दिए थे, तो उसके चलते में उनको अरेस्ट भी किया गया था। फिर बाद में 2009 में उनको फ्री किया गया था। ओवरऑल अगर देखा जाए तो जो लोग पब्लिक फिगर बन जाते हैं वो इस तरीके के एक्ट करते हैं, वो भी पैसे के लिए, तो वो एक गलत बात होती है। तो उसके लिए तो पनिशमेंट उनके लिए डेफिनेटली होनी चाहिए, नहीं तो क्या होता है गलत मैसेज चला जाता है समाज में। दूसरी, अगर वो कोई पब्लिक गुड से रिलेटेड कोई मैसेज दे रहे हैं कि समाज के लिए अच्छा मैसेज है, तो वहाँ पर ये एक ऑप्शन बनता है। तो इस केस में रणवीर सिंह के खिलाफ जो केस है उसको हमें थोड़ा देखना था, बस एक आइडिया पॉइंट ऑफ व्यू से, और जो आर्टिकल, जो सेक्शन 67 ए है उसका हमें पता होना ज़रूरी था, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट ऑफ 2000 का, ठीक है। आगे चलते हैं। इकोनॉमी पेज पे कुछ खास है नहीं। 5G auction first day start हो गया, सॉरी। आईएमएफ ने जीडीपी ट्रेजेक्ट्री को थोड़ा सा रिड्यूस किया है, ठीक है, 80 बेसिस पॉइंट से रिड्यूस करते हुए इंडिया के लिए बोला है कि फाइनेंशियल ईयर 2023 मतलब 2022-23 में इंडिया की ग्रोथ रेट कितनी रहने वाली है, 7.4%। वैसे देखा जाए ना तो वर्ल्ड का भी ज़्यादा नहीं है, वर्ल्ड का ग्रोथ रेट 3.2% बताया जा रहा है, यूएस की 2.3, यूरो यूरोप वाले एरिया की बात करें तो वहाँ 2.6, यूके की 3.2, यूरो एरिया मतलब यूरो जोन जहाँ पर यूरो करेंसी के तौर पे चल रही है, और इंडिया की बात करो तो 7.4% से ग्रो करेगा, और चाइना 3.3% से, ठीक है। इस तरीके की ये चीज़ें बताई जा रही है। सो ओवरऑल अगर हम देखें तो वर्ल्ड में जो भी मेजर इकोनॉमीज़ हैं वो डिक्लाइन का सामना करेगी। जैसे यहाँ पर हम चाइना की बात करें ना, तो चाइना तो ऑलरेडी कोविड की वजह से, लॉकडाउन लगने की वजह से पहले ही बहुत पीछे होता चला जा रहा है, ठीक है ना। और बाकी तो इतना डेटा इतना काम का है नहीं ये। एक बस स्पोर्ट्स न्यूज़ है, वो ये कि वुमेंस क्रिकेट की बात करें तो इंडिया होस्ट करेगा 2025 का one day international world cup. ये बस एक पॉइंट याद रख लेना, ठीक है। तो डिस्कशन इतना ही था। Thank you very much.